Hello everyone, my dear friends, इससे पहले हम valence bond theory, valence shell electron pair repulsion theory, hybridization, ये सारे काफ़ी कंसेप्ट को हम अच्छे तरह से डिस्कशन कर चुके हैं। आज, आज इस क्लास में हम एक बढ़िया इंटरेस्टिंग कंसेप्ट डिस्कशन करेंगे। वो कंसेप्ट है फाजन्स थ्योरी और Fajan's rule, राइट। एंड इसमें, इसमें एक्चुअली क्या है, क्या है इस थ्योरी में? अब तक हम ionic bond and covalent bond को अच्छे तरह से इसका कैरेक्टरिस्टिक्स, इसका स्ट्रेंथ, कब फॉर्म होता है, कंडीशन क्या है, ये अच्छे तरह से डिस्कशन कर चुके हैं। लेकिन दुनिया में कोई भी चीज एब्सोल्यूट नहीं है, मतलब ideal personality, ideal teacher, ideal student, ideal gas, हमको पता है ना आइडियल गैस कोई नहीं है, इससे हाइपोथेटिकल गैस। ठीक उसी तरह हाँ, कुछ रियल गैस पर्टिकुलर कंडीशन में आइडियल गैस के तरह बिहेव करते हैं, लेकिन आइडियल गैस कौन है? कोई नहीं। ठीक उसी तरह ionic bond कौन सा है, फिर कोवालेंट बॉन्ड कौन सा है। इलेक्ट्रॉन शेयरिंग होने से कोवालेंट बॉन्ड, अ, फॉर्म होता है एंड इलेक्ट्रॉन ट्रांसफरेंस से ionic bond फॉर्म होता है। लेकिन हमको ये बात दिमाग में रखना चाहिए, कोई भी बॉन्ड आयोनिक 100% नहीं होता, कोई भी बॉन्ड कोवालेंट बॉन्ड 100% नहीं होता। ionic bond में भी कोवालेंट बॉन्ड का कैरेक्टरिस्टिक्स रह सकता है। इस थ्योरी को, इस कंसेप्ट को लेके आए mister Fajans, the eminent physicist and chemist. My dear friends, so कोई बॉन्ड 100% आयोनिक नहीं होता, ionic bond में भी कोवालेंट कैरेक्टर है। इसको कैसे प्रूव करेंगे? एग्जाम्पल लेंगे और देखेंगे। मैं लेता हूं लिथियम मेटल के बारे में और इसके नीचे जो है सोडियम मेटल के बारे में। लिथियम का क्लोराइड है लिथियम क्लोराइड एंड सोडियम का क्लोराइड फॉर्म है, हालाइड फॉर्म है सोडियम क्लोराइड। इसका मतलब यह है कि सोडियम क्लोराइड एक आयोनिक कंपाउंड है। जब हम ionic bond के बारे में डिस्कशन कर रहे थे तो सोडियम क्लोराइड एक ऐसा एग्जाम्पल जो पहले आया था। तो NaCl जैसे कि हम बोल रहे हैं ये Na plus plus Cl minus देगा, तो ये आयोनिक कंपाउंड है और ionic compound dissolves easily in, dissolves easily in water, dissolves easily, easily in water. ये हमको अच्छे तरह से पता है कि आयोनिक कंपाउंड्स पानी में, वाटर में बढ़िया डिजॉल्व होते हैं। इसका मतलब यह है सोडियम का सेम ग्रुप में लिथियम है, our expectation should be similarly, similarly lithium chloride must also, must also dissolve, hmm, similarly lithium chloride must also dissolve in, in water easily. क्यों? क्योंकि सोडियम एक ही ग्रुप में होने वाले हर एक एलिमेंट का कैरेक्टरिस्टिक्स ऑलमोस्ट सेम होता है। हाँ, कुछ एक्सेप्शनल कैरेक्टरिस्टिक्स रह सकता है, लेकिन बहुत सारे कैरेक्टरिस्टिक्स मिल जाते हैं जब हर एक एलिमेंट्स एक ही ग्रुप में रहते हैं, जैसे कि sodium, lithium, sodium, potassium, rubidium, caesium, francium, ये सारे अल्काली मेटल्स है। अल्काली मेटल्स का जो कैरेक्टरिस्टिक्स ऑलमोस्ट मैच करता है। Are you getting me? So अगर अगर सोडियम क्लोराइड पानी में अच्छे तरह से डिजॉल्व होता है, lithium chloride must also dissolve in hydro, uh, in water easily, but this is not the case. But, but this is not the case. Lithium chloride, lithium chloride is not, is not soluble to a great extent, to a great extent in water. हाँ, वाटर में डिजॉल्व होता है, लेकिन इतना भी नहीं जितना sodium chloride and potassium chloride dissolve करते हैं। Lithium chloride is not soluble to a great extent in water. Rather, rather क्या होता है? जो sodium chloride and potassium chloride से कोई उम्मीद नहीं रहता है, मतलब sodium chloride and potassium chloride like substance, ionic substance जिसको हम बोलते हैं, वो ऑर्गेनिक सॉल्वेंट में डिजॉल्व नहीं होते हैं, whereas lithium chloride organic solvent में डिजॉल्व होता है। Rather it is soluble in, it is soluble in organic solvent like kerosene, like ether, benzene, carbon tetrachloride, जो भी हो। सो ये बात एक चौंका देने वाल-, देने वाली बात है। क्यों? क्योंकि सोडियम क्लोराइड अगर पानी में डिजोल्व होता है, लिथियम क्लोराइड को भी पानी में डिजोल्व होना चाहिए, लेकिन ये डिजोल्व तो इतना अच्छा पानी में नहीं होता है, लेकिन बढ़िया डिजोल्व ऑर्गेनिक सॉल्वेंट में भी होता है।
कौन सा कंपाउंड ऑर्गेनिक सॉल्वेंट में बढ़िया डिजॉल्व होते हैं? कोवालेंट कंपाउंड, जिस कंपाउंड के अंदर ज्यादातर कोवालेंट बॉन्ड्स है वो compounds in general organic solvent में डिजॉल्व होते हैं। लाइक हम अगर बोलेंगे कि कुछ ऑर्गेनिक सॉल्वेंट इथानॉल, इथानॉल तो वाटर में डिजॉल्व होता है। अगर मैं बोलूं कि बेंजोइक एसिड बेंजीन में डिजॉल्व होता है, like dissolves like, polar compound polar solvent में डिजॉल्व होते हैं। Did you get me? So lithium chloride अगर ऑर्गेनिक सॉल्वेंट में डिजॉल्व होता है तो लिथियम क्लोराइड में कोवालेंट कैरेक्टर है, लिथियम क्लोराइड में कोवालेंट कैरेक्टर है। लेकिन हमको जैसे कि ये ग्रुप से पता चलता है सोडियम क्लोराइड अगर आयोनिक है तो लिथियम क्लोराइड को होना चाहिए, लेकिन लिथियम क्लोराइड ऑर्गेनिक सॉल्वेंट में डिजॉल्व होता है, इसका मतलब इसके अंदर भी कुछ कोवालेंट कैरेक्टर है। इसको कैसे प्रूव करें? प्रूव करते हैं mister, uh, the eminent chemist Fajans, right. ये चीज के बारे में हम Fajan's Rule में डिस्कशन करेंगे, कैसे, क्यों लिथियम क्लोराइड डिजॉल्व होता है, अ, ऑर्गेनिक सॉल्वेंट में। अब तक हम कितना टाइम वेस्ट कर दिए, नहीं, ये टाइम का वेस्टेज कभी भी नहीं है। अच्छे तरह से समझने के लिए टाइम का जरूरत होता है, जिसका जितना पेशेंस होगा वो उतना आगे जाएगा। एनीवे, सो अभी क्या करेंगे, लिथियम क्लोराइड में होता क्या है, लिथियम का जो, अ, अ, लिथियम का जो काटायन बनता है, लिथियम का जो काटायन बनता है वो काफी छोटा होता है, ठीक है। ये कौन सा काटायन है रे? ये लिथियम आयन का काटायन है। जो क्लोराइड आयन होता है ये थोड़ा बड़ा होता है, ये माइनस है। ये किसका अनायन है? क्लोरीन का अनायन है, क्लोराइड। लिथियम क्लोराइड ऐसा एक काटायन और एक अनायन से, अ, फॉर्म होने वाला एक आयोनिक कंपाउंड है, जैसे कि हम सोच रहे हैं। लेकिन क्या होता है, ये जो लिथियम आयन इसका छोटा साइज होने के कारण ये इस अनायन का इलेक्ट्रॉन क्लाउड को, यानी क्लोराइड का न्यूक्लियस के चारों ओर जो इलेक्ट्रॉन घूम रहे हैं वो इलेक्ट्रॉन्स जब गैदर हो ग-, हो जाते हैं, मतलब ये इलेक्ट्रॉन्स को, सब इलेक्ट्रॉन्स को बोलते हैं हम इलेक्ट्रॉन क्लाउड, जो कि न्यू, क्यों क्लाउड बोलते हैं कि न्यूक्लियस को सूर्य की तरह, सन के तरह हम कंसिडर करते हैं। सन के चारों ओर क्लाउड है। कौन सा क्लाउड? इलेक्ट्रॉन का बनाया क्लाउड। ये इलेक्ट्रॉन्स जब Cl न्यूक्लियस के चारों ओर है, वैलेंस सेल का जो इलेक्ट्रॉन्स है वो इलेक्ट्रॉन्स को क्लोरीन का न्यूक्लियस इतना ज्यादा खींचता नहीं है, वो लूजली बाउंड इलेक्ट्रॉन्स है। वो इलेक्ट्रॉन्स को काटायन क्या करता है, अपने ओर खींचता है। जो हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं ये भी स्फेरिकल होगा, ये भी स्फेरिकल होगा, एक्चुअली ये असल में नहीं होता है। क्या होता है फिर, तो ये जो आ, आ, लिथियम का काटायन है, ये, ये जो क्लोराइड आयन को थोड़ा, क्लोराइड आयन का इलेक्ट्रॉन क्लाउड को थोड़ा खुद के ओर खींच लेता है, ठीक है, खुद के ओर खींच लेता है। तो इसका मतलब क्या है, इलेक्ट्रॉन्स काटायन और आनायन के बीच में आने लगते हैं, तब इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफेरेंस हम नहीं बोलेंगे, अभी बोलेंगे आनायन और काटायन के बीच में इलेक्ट्रॉन का शेयरिंग होता है। तो इधर क्या होता है, इधर क्या होता है, sharing, sharing of electrons between two species, between two species. So जब इलेक्ट्रॉन्स का शेयरिंग होता है कौन सा बॉन्ड तैयार होता है, सो covalency और कोवालेंट बॉन्ड और covalency is formed और covalency is created, covalency created, covalency created. Is it visible to you clearly? Yeah, covalency is created, right? So इधर क्या हुआ, इसको भी लिख लेंगे थोड़ा। Cation, cation attracts, attracts, attracts the electron cloud of anion, electron cloud of anion. This is called, this is called polarization. This is called polarization. This is called polarization. Sorry, this is called polarization. यानी काटायन आनायन का इलेक्ट्रॉन क्लाउड को पोलराइज कर देता है। तो जब इलेक्ट्रॉन्स आनायन का इलेक्ट्रॉन्स काटायन के ओर आने लगते हैं, जिसको हम बोलते हैं शेयरिंग हो जाता है आनायन और काटायन के बीच में, जो इलेक्ट्रॉन क्लाउड होता है आनायन का, आनायन का इलेक्ट्रॉन क्लाउड्स अभी काटायन और आनायन के बीच में शेयर होने के कारण जब भी इलेक्ट्रॉन्स शेयर होता है तब कोवालेंट बॉन्ड तैयार होता है। ये हम पहल, पहल, पहले से पढ़ चुके हैं। यानी जब कोवालेंट बॉन्ड फॉर्म होता है उसको हम इधर लिखे हैं covalency. यानी हम ये कोवालेंट बॉन्ड पूरा नहीं है, एक्चुअली इसमें आयोनिक कैरेक्टर है, लेकिन शेयरिंग कुछ एक्सटेंट तक हो रहा है, इसीलिए कुछ कोवालेंट बॉन्ड का कैरेक्टर भी फॉर्म होता है, जिसको हम लिखते हैं कोवालेंसी क्रिएटेड। तो ionic bond में भी कोवालेंट कैरेक्टर है, ये अभी क्लियर हो गया। इस बस लिथियम क्लोराइड का कोवालेंट बॉन्ड का कैरेक्टर है, इसलिए तो ऑर्गेनिक सॉल्वेंट में वो डिजोल्व हो रहा है, क्योंकि लिथियम क्लोराइड पूरा आयोनिक कंपाउंड अभी होके ना रहा, वो covalency रखता है, कोवालेंट बॉन्ड कैरेक्टरिस्टिक को होल्ड करता है। बस ये था मेन, क्या रे, the, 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 the concept behind the theory. कुछ कुछ बुक्स में इसको ऐसा रखा हुआ है और एक ही जगह पे ये कैसे पोलराइज करता है, इस, इस इलेक्ट्रॉन को ऐसा दिखाया गया है। मैं ऐसा ना करके दिखा दिया कैसे इलेक्ट्रॉन पोलराइज हो जाता, हो जाता है। तो अभी हाँ, अभी इधर दिखा देंगे तो अच्छा भी रहेगा, कोई बात नहीं, ठीक है। बस सो, अभी क्या करेंगे, जो कौन सा स्पेसिस पोलराइज कर रहा है, काटायन पोलराइज कर रहा है, किसका पोलराइजेशन हो रहा है, अनायन का पोलराइजेशन हो रहा है। तो मतलब काटायन का क्या होता है, polarising power. ये जितना छोटा होगा, इसका जितना बड़ा चार्ज होगा, वो अनायन का वैलेंस इलेक्ट्रॉन को उतना ज़्यादा खींचेगा, उतना ज़्यादा शेयर करेगा, उतना ज़्यादा, उतना ज़्यादा पोलराइज करेगा, तो इसका polarising power उतना ज़्यादा है हम बोलेंगे। ठीक उसी तरह एक अनायन का क्या होता है, अनायन का पोलार, इसका है polarising power, इसका है polarisability, मतलब इसका इलेक्ट्रॉन क्लाउड को कितना खींचा जा सकता है उसको बोलते हैं polarisability. Polarisability किसका होता है, अनायन का होता है polarisability, और काटायन का होता है polarising power. अगर दो जो काटायन और अनायन के बीच में polarising power and polarisability ज़्यादा हो तो ज़्यादा covalency कैरेक्टर आ जाएगा और वो कोवालेंट कंपाउंड में जो कैरेक्टरिस्टिक्स है उसको दिखाना शुरू करेगा। लग रहा होगा आयोनिक कंपाउंड जैसा, लेकिन कैरेक्टरिस्टिक्स रहेगा कोवालेंट बॉन्ड का। इसीलिए हमको क्या करना पड़ेगा, ठीक तरह से कंसेप्ट को हम समझेंगे तो कोई दिक्कत नहीं रहेगा, समझेंगे तो लिख, लिख लेंगे। तो अभी क्या करना है, ये था फर्स्ट कंसेप्ट, कैसे एक आयोनिक कंपाउंड में कोवालेंट कैरेक्टर रह जाता है, ये तो बेसिक कंसेप्ट था। अभी इफेक्ट लेंगे, काटायन का कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है, अनायन का, अनायन का कैरेक्टरिस्टिक क्या है, और उसका एग्जाम्पल थोड़ा ज़्यादा ले लेंगे, बस कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा। इसको एक स्क्रीनशॉट ले लेंगे और आगे बढ़ेंगे। Okay, so let us proceed now.
Okay my dear friends, so इसको लिख सकते हैं हम Fajan's Rule में, हम लिख सकते हैं the covalent character, covalent character in an ionic, ionic compound, ionic compound can be, can be demonstrated, can be demonstrated or explained, explained using, using Fajan's theory, using Fajan's theory, right, or Fajan's theory or rule, whatever you consider it. Did you get me na? So Fajan's theory. So, आ, इसको अच्छे तरह से जैसे ये पहले लिखना है और इसके बीच में जो भी एग्जाम्पल इधर में लिखा था और कैसे polarising power, polarisability all in details लिखना है। Did you get me ना? सो अभी हम देखेंगे, आ, जो Fajan's theory को, आ, you know follow करने के लिए कौन सा काटायन का कौन सा कैरेक्टर होना चाहिए, अनायंस का कौन सा कैरेक्टर होना चाहिए, कंडीशन क्या है अच्छा कोवालेंट कैरेक्टर्स लाने के लिए, कोवालेंट कैरेक्टर्स ज़्यादा होने से क्या होता है, ये सारे ये तमाम चीज़ें हमको डिस्कस करना, डिस्कस करना है। सो, uh, कंडीशंस एक एक करके हमको डिस्कशन करना है। Conditions for, conditions for greater, greater covalency, greater covalency in ionic bond, in ionic bond. ठीक है, अभी क्या करेंगे, फर्स्ट जो है स्मॉल साइज ऑफ काटायन होना चाहिए, स्मॉल साइज ऑफ काटायन होना चाहिए, फर्स्ट कंडीशन है। जैसे कि मैं बोल रहा था कि लिथियम प्लस का साइज स्मॉल था एज कंपेयर टू, uh, सोडियम का, uh, सोडियम आयन का साइज, इसीलिए तो लिथियम का साइज वो हम दोनों कंपाउंड ले रहे थे ना, lithium chloride sodium chloride. Lithium cation का अगर साइज इतना बड़ा हो तो सोडियम का थोड़ा ज़्यादा हो जाता है। जिधर काटायन का साइज, ये तो क्लोराइड का साइज, क्लोराइड है, क्लोराइड है, दोनों कंपाउंड ही सेम आनायन है, इसको डिस्कशन करने का जरूरत नहीं है। जो ही चेंज ये कंपाउंड में आएगा खाली काटायन का साइज के कारण आएगा। लिथियम का, लिथियम आयन का साइज सोडियम आयन का साइज से छोटा है, इसीलिए ये बढ़िया covalency ला सकता है, क्योंकि स्मॉल साइज जो न्यूक्लियस है, स्मॉल साइज काटायन है, वो अनायन का इलेक्ट्रॉन क्लाउड को बढ़िया पोलराइज कर सकता है, उसका polarising power ज़्यादा होगा। इसका मतलब ये लिख सकते हैं हम, smaller is the size of cation, smaller is the size of cation, smaller is the size of cation, higher will be the polarizing power, higher will be the polarizing power. Did you get me? इसीलिए तो इसका ये जो लिथियम का हायर polarising power होता है, हायर polarising power होता है compare to, compare to sodium ion. Did you get me? Similarly, हाँ, अगर एक कंपाउंड कोवालेंट बनता है उसका मेल्टिंग पॉइंट या बॉइलिंग पॉइंट ज़्यादा होगा या आयोनिक कंपाउंड का मेल्टिंग पॉइंट ज़्यादा होगा, ये हमको अच्छे तरह से पता है। General in general, as a general rule ionic compound का मेल्टिंग पॉइंट ज़्यादा होता है, uh, as compare to a covalent compound. अगर कोई कंपाउंड में ज़्यादा covalency आ जाएगा तो उसका मेल्टिंग पॉइंट, पॉइंट कम होने लगेगा। इसको हम एग्जाम्पल के तहत ले लेंगे। अभी मैं लिख रहा हूं एक बढ़िया सा एग्जाम्पल जिसको देख के हम अच्छे तरह से समझ सकते हैं। ये तो था अल्काली मेटल्स का, अ, एग्जाम्पल। अभी मैं अल्कालीन अर्थ मेटल्स का एग्जाम्पल ले रहा हूं जिसको हम टेबुलेशन करके समझ आएंगे। ये देखिए, ए, कि इधर है काटायन ऑफ, ये एग्जाम्पल वन था, एग्जाम्पल वन था। अभी हम ले रहे हैं example two, cations of group two यानी अल्कालीन अर्थ मेटल्स ग्रुप टू। कौन कौन सा है? तो दो तीन लेंगे। बेरिलियम का है, माग-, ये तो सब वैलेंसी दो है ना, तो बाई पॉजिटिव काटायन देंगे। कैल्शियम का लेंगे, beryllium, magnesium, calcium, strontium, barium, radium ऐसे करके रहते हैं। अच्छा, इसका रेडियस देखो, रेडियस ऑफ दिस काटायंस, इसका बी टू प्लस का क्या है, ये सब पिकोमीटर में है, पिकोमीटर। हाँ, बी टू प्लस का कितना है, कितना छोटा देखो, थर्टी वन। फिर एम जी टू प्लस का सिक्सटी फाइव, कैल्शियम का 99 बढ़ने लगा है ना, काटायन का रेडियस बढ़ता जा रहा है, तो जि-, जि-, जितना ज़्यादा बढ़ेगा काटायन का रेडियस वो, वो पोलराइज नहीं कर पाएगा। हमारा रूल है जितना स्मॉलर होगा साइज काटायन का उतना बढ़िया, अ, वो पोलराइज करेगा अनायन को, जितना बढ़िया पोलराइज करेगा उतना ज़्यादा covalency आएगा, उतना, अ, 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 जितना covalency आ जाएगा कोवालेंट कैरेक्टर ज़्यादा होने से मेल्टिंग पॉइंट कमेगा। तो देखिए ये जो, ये जो काटायन है उनका क्लोराइड हम लिखेंगे, melting point of anhydrous chloride, melting point of anhydrous chloride, melting point of anhydrous chloride, ठीक है। सो ये अभी बेरिलियम का क्लोराइड मतलब, बेरिलियम का क्लोराइड मतलब क्या होगा, B, B C L two. Magnesium का क्लोराइड क्या होगा, M G C L two. Calcium का क्लोराइड क्या होगा, सी ए सी एल टू। यानी इसका मेल्टिंग पॉइंट देखेंगे, इसका मेल्टिंग पॉइंट देखेंगे, इसका मेल्टिंग पॉइंट देखेंगे। जब साइज छोटा था ज़्यादा पोलराइजेशन होगा, ज़्यादा कोवालेंस आएगा, कम होगा मेल्टिंग पॉइंट। देखिए देखेंगे ये तीनों, यानी ये तीन काटायन का जो क्लोराइड है, अनहाइड्रस मतलब कोई वाटर ऑफ हाइड्रेशन नहीं है, खाली प्योर क्लोराइड है, तो उनका मेल्टिंग पॉइंट देखिए ज़्यादा, ज़्यादा covalency था इसलिए इसका मेल्टिंग पॉइंट सबसे कम है 678। फिर 985, ये सब केल्विन में है, ठीक है, सब इन केल्विन में है 985। फिर 101045, देखिए जितना बड़ा होता जा रहा है आना काटायन का साइज उतना बड़ा होता जा रहा है मेल्टिंग पॉइंट। यानी किसका मेल्टिंग पॉइंट ज़्यादा है, आयोनिक कंपाउंड का मेल्टिंग पॉइंट ज़्यादा है। किसका मेल्टिंग पॉइंट कम है, जिसमें covalency ज़्यादा होता है, जि-, जितना ज़्यादा covalency कैरेक्टर रहेगा उतना कम होगा, आ, मेल्टिंग पॉइंट। सो अभी कौन सा, आ, मतलब ये जो तीनों काटायन है किसका polarising power ज़्यादा है, higher polarising, highest polarising power, इसका सबसे हाईएस्ट, स्मॉल साइज है ना, स्मॉल साइज है इसलिए highest polarising power, highest polarising power, greater covalency in chloride, greater covalency, less melting point. सब कुछ लिखा हो गया अभी, ठीक है ना। बस आज ये जो पहले वाला काटायन का कंडीशन को लेके आज के लिए क्लास इधर ही रखेंगे, फिर और एक क्लास में और जो, जो भी कंडीशन है हर एक कंडीशंस को ऐसे करके अच्छे तरह से समझेंगे। अ, हो सके तो इसको आप एक स्क्रीनशॉट ले सकते हो, और जैसे भी मैं लिख रहा हूँ अगर लॉन्ग क्वेश्चन आ रहा है तो इधर ही बस ऐसे ही लिखना है, जैसे मैं बोल रहा हूँ वैसे ही लिखना है। अच्छे तरह से मैं समझा दिया हूँ, बस इसको प्रैक्टिस करना है। इसका प्रॉब्लम्स क्या आता है, एंट्रेंस के लेवल तक भी जा सकते हो अगर कंसेप्ट क्लियर है तो। So thank you so much, I hope you enjoyed the class. Uh, we'll discuss in the next class. Bye bye, keep supporting me.